अज मैं आपके साथ कड़ी की रेसिपी शेयर करें। कड़ी हम काफी तरह की बनाते हैं, लेकिन आज हम बना रहे हैं कड़ू की कड़ी। ये कड़ी सच में इतनी टेस्टी बनती है ना कड़ू की और बहुती मज़ेदार बनाने में भी ये बहुत इजी है। तो चलिए फिर बनाते हैं इसे, तो यहां पर देखिए जी मैंने हरा कदू ले लिया हुआ है, और अब हम इसे क्या करेंगे, पहले इसके हम ऐसे पीसिस कट कर लेते हैं, और इसका जो बीच बगारा वो हम निकाल लेते हैं, और कदू के हम छोटोड़ी पीसिस कट करेंगे, और चिलके के साथ ही हम इसे कट करेंगे, इसका चिलका हमें बिल्कुल नहीं उतारना है, तो यह हम पहले कदू को काट लेते हैं, और इसके जो पीसिस है ना हमें ज़्यादा बड़े नहीं रखने हैं, बस ऐसे छोट छोटे पीसिस में से कट करने हैं, तो पहले हम इसे कट्दू मैंने काट लिए हो आप ऐसे चोटोटी पीजिस में से कट करना है और कद्दू हमने सारा काट लिया हुआ है और अब हम इसका तड़का रड़ी करते हैं तो यहां पर मैं इसे मस्टर्ड आयल में बना रही हूँ यहां पर लिए जी मैंने मस्टर्ड आयल को गरम हो तोड़ा ऐखर्टियुक्री खेयर है राध्या और चैसे टाल दीकि उसमें उसमें झालए बिदर हुआ है और आप हमने इसे थोड़ी दिर बून लिया है और इसके साथ ही अब हम डाल देते हैं जी नमक नमक अपने टेस्ट के गॉर्डिंग लिए अब डाल दें थोड़ी सी हल्दी और इसके साथ हम एट कर देंगे लाल मिच आप चाहे तो हरी मिच भी काट के डाल सकती है लेकिन मै तो बस अब हम इसे थोड़ी दिर ऐसे बून लेते हैं और उसके बाद हम इसे कवर करके रख देते हैं पकने के लिए और दूसरे साइट हम इसका दही रडी कर लेते हैं तो यहां पर मैंने दही ले लिया हुआ है मैंने एक बड़ी कटोरी लिया हुए दही कि उसमें मैं द अब हम इसे रख लेते हैं अभी साइड में तो पहले हम देख लेते हैं कि सब्जी हमारी पख गई है कि नहीं और यह देखें कदू हमने ऐसे खोल के चेक कर लिया है तो अब भी थोड़ा सा कच्चा लग रहा हम इसे कदू को थोड़ी देर पानी डाल के और थोड़ी देर पका लेते हैं और यह हमने पानी डाल दिये इसमें थोड़ा सा और अब हम इसे थोड़ी देर कवर करके और पका लेते हैं तो यह अब हम खोल के चक कर लेते हैं और दे कि और अप इसके साथ याब हम देही भी एड कर देते हैं हुप अब और अब हमेसे आभी बिल्कुल नहीं छोड़ेंगे वैसे थो इसमें बेसन आयं देही तो इतना इदम फटता नहीं है वैसे चांसिस कम ही होते हैं फटने के लेकिन फिर भी हम इसे हिलाते रहेंगे तो यह बॉइल आ गया इसमें और इसके साथ ही मैंने डाल दी जी हरी मिर्चे अब और अब हम इसे थोड़ी देर ऐसे ही बॉइल करने के लिए रख देते हैं कड़ी को और जब त पक चुकी है इससे जादा हम इसे नहीं पकाएंगे और नहीं तो क्या होता है कि एक दम फिर थिक हो जाती है कड़ी और बस देखिए चोटटे पीसिस ऐसे रहने चाहिए बीच में इससे इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है तो बस थोड़ी देर और बॉइल करते हैं औ बिसें डिश आउट और ये हमारी यम यमी टेस्टी टेस्टी मज़ेदार हरे कड़ु की कड़ी बनके होगी एक दम से रड़ी सच में इतनी टेस्टी कड़ी बनती है न ये आप इसे रोटी के साथ चावल के साथ जैसे आपका मन आप इसे खा सकते हैं चावल के साथ इसका करें अपने फैमिली के साथ मिलती हूं में एक नई रेसिपी के साथ तब तक अपना ध्यान रखें लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को और कॉमेंट करके मुझे बताना आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी एंड थैंक यू सो मच पर वाचिंग